सो गाइस हम लोगों ने 100 डेज ऑफ कोड कंप्लीट कर लिया है और यार क्या एक्सपीरियंस रहा। लगातार मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं 100 दिन तक वीडियोस डाल पाऊंगा, लेकिन मैंने चैलेंज लिया। बहुत सारे चैलेंजेस आए, मुझे बहुत सारे रीजंस मिलते थे किसी भी दिन वीडियो ना डालने के 100 डेज ऑफ कोड का, लेकिन मेरे दिमाग में ये चीज़ आती थी यार अगर चैलेंज स्टार्ट करने वाले ने चैलेंज तोड़ दिया तो मेरा मोटिवेशन कहीं ना कहीं ये भी था यार कि मुझे अपने चैलेंज पर बरकरार रहना है। अब मोटिवेशन यार कुछ भी हो आपका, अगर आपका काम बनता है और आप तरक्की करते हैं उसकी वजह से, then it's positive and, uh, बिल्कुल सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। अब यहाँ पर मैं जल्दी से क्या करूँगा ना कि यहाँ से कहाँ जाना है इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि यार अब चलो यार हमने 100 डेज ऑफ कोड Python कर लिया, Where to go from here, कहाँ जाएं अब यहाँ पे, अब क्या सीखें, क्या बने, कैसे पैसे कमाएं, कैसे जॉब्स ढूंढें। तो थोड़ी सी इस बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो यार आपने 100 डेज ऑफ कोड Python किया, अगर आपने लगातार मेरे साथ ये 100 दिन किए then there is a chance कि कुछ टॉपिक्स बहुत सारे वीक होंगे, आपके समझ में नहीं आए होंगे। तो सबसे पहला काम जो आपने करना है वो ये करना है कि प्रोजेक्ट्स बनाने हैं। अब प्रोजेक्ट्स की एक नई Playlist आने वाली है बहुत जल्दी इसी चैनल पर, बट मैं तो कहूँगा यार उसका इंतज़ार भी मत करो, आप अपने प्रोजेक्ट्स बनाना स्टार्ट कर दो। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैंने ऑलरेडी डाल रखे हैं, तो आप जाओ और सर्च करो Python प्रोजेक्ट, और मेरे चैनल पर यहाँ पर आप खोल के सर्च करो Python प्रोजेक्ट, ठीक है, या CodeWithHarry Python प्रोजेक्ट आप लिखोगे तो आपको बहुत कुछ मिल जाएगा देखने को, और वहाँ से आप लोग जो है चीज़ें सीखना स्टार्ट कर सकते हो। अब मैंने एक रिसोर्स दिया आपको किंटर की। अब किंटर क्या होता है, GUI बनाने के काम आता है Python में, तो आप ये किंटर के इस होम पेज पर आके यहाँ से किंटर सीख सकते हो, काफ़ी ईजिली आप लोग सीखोगे और कर पाओगे चीज़ें, ठीक है। फिर इसके बाद अगर आप लोगों को मशीन लर्निंग सीखनी है तो मोटिवेशन के लिए बहुत अच्छी Playlist है, अ, ये गूगल डेवलपर्स के द्वारा Playlist है, काफ़ी सही चीज़ है यार ये। इसमें, अ, जॉश ने बहुत सही से बताया है कि किस तरह से मशीन लर्निंग काम करती है, और आप बहुत ही आसानी से पिप इंस्टॉल, साइकिट लर्न वगैरह यूज़ करके बहुत ही इजीली मशीन लर्निंग के जो पैकेजेस हैं ये साइकिट लर्न, टेंसरफ्लो, इनको इस्तेमाल करके क्लासीफायर ट्रेन कर सकते हो। क्लासीफायर क्या होता है, रिग्रेसर क्या होता है, ये सब चीज़ें मशीन लर्निंग के कॉन्सेप्ट्स हैं, और Python में कैसे की जाती है मशीन लर्निंग, ये सब आप लोग बहुत आराम से सीख सकते हो। फिर पाइटॉर्च नाम का एक मॉड्यूल, अगर आप लोग मशीन लर्निंग में हो, डेटा साइंस में हो, तो मैं आपको स्टार्टिंग से बता दूँ ज़रा क्या क्या चीज़ें होती हैं। डेटा साइंस में आप लोग नमपाई सीखो टू सम एक्सटेंट, और पैंडा सीखो टू अ लार्जर एक्सटेंट, काफ़ी सीखो पांडास, जिससे आप लोगों को बिग डेटा हैंडल करने में मदद मिलेगी। आप लोग को ये पता चलेगा कि किस तरह से आप लोग अपने डेटा को पार्स कर सकते हो। फिर ये सब पता करने के बाद आपने क्या करना है कि साइकिट लर्न और टेंसरफ्लो में जाना है, क्योंकि डेटा साइंस और मशीन लर्निंग कहीं ना कहीं हैंड इन हैंड जाती है। आप कभी अपने आप से ये नहीं कह सकते यार मैं डेटा साइंस सीखूंगा लेकिन मशीन लर्निंग से दूर रहूँगा, नहीं यार, देखो हैंड इन हैंड आप लोग को दोनों आने चाहिए। और ऐसा नहीं है कि आपको मशीन लर्निंग आ रही है आप कह रहे हो नहीं मुझे डेटा से कोई मतलब नहीं है, मुझे बस मशीन लर्निंग आती है। Data science and machine learning go hand in hand, दोनों सीखो आप लोग। ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो इस बात पे कि एम एल में, डी एल में, डी एस में क्या डिफरेंस है। सीखो यार चीज़ें, कॉन्सेप्ट सीखो, कैसे पैंडाज यूज़ करना है। पैंडाज एक लाइब्रेरी अगर आप लोग को नहीं पता, और ये Python में जो है डेटा एनालिसिस करने के काम आती है।
अब कई लोग कहेंगे यार कि ये चीज़ मैं JavaScript में क्यों ना कर लूँ, सी में क्यों ना कर लूँ, C++ में क्यों ना कर लूँ। इस लेवल की लाइब्रेरी ना JavaScript में तो नहीं है, मैं आपको ये स्टेटमेंट दे रहा हूँ, नहीं है, अभी तक नहीं है at the time of recording this video. इस लेवल का डेटा एनालिसिस नहीं मिलता है आपको। अब ये वाली जो बुक है ना, ये सीरियसली बहुत अच्छी बुक है, ये बहुत अच्छी बुक है, मैंने पढ़ी हुई है और मैंने पैंडाज इसी से सीखा था। तो यार ये सब लोग जाके ख़रीद लेना, कोई मैं लिंक विंक यहाँ पे नहीं डाल रहा हूँ, आप लोग अपने हिसाब से ख़रीद लेना, ठीक है। और काफ़ी काफ़ी बढ़िया किताब है यार ये तो। मैं मैं आप लोगों को जो है इस बात का दावा दे सकता हूँ। अमेज़न डॉट इन से ख़रीद लेना आप लोग, ये अमेज़न डॉट कॉम है, ठीक है। Python for data analysis by Wes McKinney, ठीक है, बहुत बढ़िया किताब है। मैंने यहाँ मेंशन नहीं करी है बट ये मुझे दिख गई तो मैंने आप लोग को बताया भी, मैंने पढ़ी है और ये बहुत सही से स्टार्टिंग से नमपाई पैंडास करके सिखाती है और ये पढ़ ली ना आपने, योर लाइफ विल चेंज, ठीक है। मेरा कोई फ़ायदा नहीं है ये बुक बिकवाने में, ठीक है ना, मैं कोई एफिलिएट लिंक वगैरह दे रहा हूँ, बट आप लोग जो है इसको खरीद सकते हो, पैसा वसूल है। थोड़ी सी महंगी शायद मिलती है अमेजोन डॉट इन पे, बट पैसा वसूल है यार, ठीक है, पैसा वसूल है। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, क्या नाम था इसका, पाइथन फॉर डेटा एनालिसिस। ये पहले रेड कलर के कवर में आती थी, लेकिन अब ये वाइट कलर के कवर में आती है। वेस मैकिनी, वेस मैकिनी, वेस मैकिनी, यही है ना। और ये ये हमेशा इंश्योर करना कि लेटेस्ट वर्जन हो, ये काफ़ी लेटेस्ट है वर्जन, काफ़ी रिसेंट वर्जन है ये। थोड़ी सी महंगी किताब है तो आप देख लेना अगर आपको ऑफलाइन मार्केट में या फिर मतलब get this book anyhow, I don't know, ठीक है। और पीडीएफ मुझे नहीं पता कहाँ से आपको क्या चीज़ मिल रही है, मुझे नहीं पता। इसको लो और इसको सीखो यार बैठ के, ठीक है। तो ये है एक किताब। एक और किताब आप लोग को बताता हूँ और उसका नाम है हैंड्स ऑन मशीन लर्निंग। ये दो किताब सबके पास होनी चाहिए, with scikit learn and TensorFlow. अरे machine learning with scikit learn and TensorFlow, हाँ मुझे पता है थोड़ी सी महंगी किताब है, I know that, but again यार अलग ही लेवल किताब है, मज़ा ही आ जाता है यार, मज़ा ही आ जाता है। अब इसमें क्या है ना कि ये अपडेट करते रहते हैं, इसके जो ऑथर हैं मशीन लर्निंग के लिए बहुत अच्छी किताब है। इन्होंने 19 में अपग्रेड करी थी, मेरे पास ये वाला वर्जन पड़ा है 2019 वाला, लेकिन अभी इन्होंने 22 में दोबारा इसको अपग्रेड किया है शायद। और इसमें क्या करते हैं, जो कोड स्निपेट्स चेंज हुए हैं नए वर्जन के हिसाब से वो लगा देते हैं। यार क्या किताब है यार ये, मतलब जितनी तारीफ करूँ कम है। मशीन लर्निंग तो ऐसे सीख जाओगे आप इस किताब को पढ़ के। हाँ यार मेरा कोई फ़ायदा नहीं है इसमें, मैं फिर से बता दूँ आपको, ना ही मैं इनको जानता हूँ, मतलब मैं जानता हूँ ये मुझे नहीं जानते हैं, ठीक है। काफ़ी बढ़िया ऑथर हैं यार ये, पहले यूट्यूब में थे ये, मतलब ये पहले यूट्यूब में डेटा साइंटिस्ट थे शायद, डेटा साइंटिस्ट एमएल इंजीनियर थे, तो काफ़ी काफ़ी सही है। अब ये ये वाली किताब मुझे नहीं पता, लेकिन ये दोनों किताबें यार बहुत सही हैं, बहुत ही सही है। मैंने ये वाली किताब टू बी ऑनेस्ट ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करी, ये दोनों करी हैं काफ़ी डेप्थ में, एंड बिलीव मी यार मज़ा आ जाता है यार। और इसमें शायद ये सप्लीमेंट मटेरियल भी देते हैं, और सप्लीमेंट मटेरियल की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मेरे पास ये किताब रखी हुई है, मैं आपको दिखाऊंगा। पर मैं तो कहता हूँ यार कि you will never regret, you will never regret buying this book, ठीक है।
और रीसेंट वर्जन ही खरीदना, पुराना वर्जन सस्ता सस्ता मत खरीद लेना क्योंकि कोड स्निपेट्स चलेंगे नहीं उसके, ठीक है। ये वर्जन आप खरीदते हो तो पैसा वसूल है, ठीक है। एक बात तो ये हो गई, ठीक है। और इसके बाद मैंने कुछ और चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। जेंगो की बात की, अगर आप Web Development सीखना चाहते हो, बैक एंड डेवलपमेंट, जेंगो बहुत बढ़िया चीज़ है। मैंने ट्यूटोरियल का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप सीख सकते हो। अब आपको यार ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन तो बोरिंग होती है, नहीं होती यार। जेंगो की ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी बढ़िया है और मैं आपको बता रहा हूँ मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ के, काफ़ी अलग है। Django is an example of how a good documentation should look like, ठीक है, मेरे हिसाब से। तो जेंगो की ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन बहुत अच्छी है, मेरी बात को मानते हुए इसको पढ़ना कि प्रोजेक्ट क्या होता है, ऐप क्या होता है, ये सब समझाया इन्होंने। अब इन्होंने पोल्स ऐप एक बनवाई है, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बढ़िया, ठीक है। फिर इसके बाद फ्लास्क जो होता है, जो है ना फ्लास्क फ्रेमवर्क, वो काफ़ी मिनिमल है, काफ़ी लाइट वेट है, तो वो तो आप सीख ही जाओगे, उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। जेंगो में कॉन्सेप्ट्स भर भर के भरे हुए हैं, तो आपको थोड़ा सा ये पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद मैंने आपको मशीन लर्निंग के बारे में बात कर ली, मैंने डेटा साइंस के बारे में बात कर ली, और इसके बाद अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि अगर आप लोग कंपनीज़ में जॉब ढूँढने वाले हो तो आप लोग डेटा स्ट्रक्चर्स भी Python के थ्रू कर सकते हो, लेकिन ये मैं कभी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोग Python के थ्रू डेटा स्ट्रक्चर्स करो। आप लोग Java या C++ का इस्तेमाल करो उसमें, और उसके काफ़ी अच्छे रीजंस हैं। एक तो ये कि Python के अंदर बहुत सारी लाइब्रेरीज होती हैं जिससे कि इंपोर्ट करके काम हो जाता है। हालांकि लाइब्रेरीज तो C में और C++ में, Java में भी यूज़ की जा सकती हैं, लेकिन बात ये आती है कि जो Java है, C है, C++ है, उसमें लो लेवल ऑपरेशंस बहुत ईजीली हो जाते हैं और आप लोग बेसिक से कोई भी चीज़ बना सकते हो, बना Python में भी सकते हो दोबारा आप लोग NumPy वगैरह यूज़ करके। बट बहुत सारी कंपनीज जो होती है ना, बहुत सारी कंपनीज के जो रिक्रूटर्स होते हैं ना, उनके दिमाग में एक चीज़ होती है कि यार अगर ये इंसान Python लेकर आया है डेटा स्ट्रक्चर्स करने के लिए तो शायद ये उतना अच्छा नहीं है। अब यार ये सोच एक बन गई है और कहीं ना कहीं इसके अगर मैं बहुत डेप्थ में समझाने बैठ जाऊँ तो मैं इसको साबित भी कर दूंगा कि क्यों Python अच्छा नहीं है डेटा स्ट्रक्चर्स के लिए। But again Python is a good language for doing development, for doing web development, machine learning, data science, काफ़ी चीज़ें कर सकते हो यार, GUI भी बना लो। लेकिन कहीं ना कहीं मैं कहूँगा कि डेटा स्ट्रक्चर्स के लिए कॉलेज स्टूडेंट्स अगर कर रहे हैं तो ना करें Python का इस्तेमाल। हालांकि अलाउड होता है, बहुत सारी कंपनीज अलाउ करती हैं, बट मैं रेकमेंड नहीं करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर इसी के साथ साथ ये वाली Playlist आप लोग देखोगे तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। सात सात मिनट के वीडियोज़ हैं, एनिमेशन से भरे हुए, और बहुत सही से समझाया है इन्होंने, बहुत सही से समझाया यार, मज़ा ही आ गया मतलब, ठीक है। आ, पहले वीडियो से बिंज वॉच कर डालो और आप कर भी लोगे बिंज वॉच, ज़्यादा कुछ नहीं है, दस वीडियोज़ हैं बस। मतलब मैं तो यार इंतज़ार करता था ये कब डालें वीडियोज़, जब भी डालते थे ना वीडियोज़, मैं इंतज़ार करता था ये कब डालें वीडियोज़, बट अनफॉर्चुनेटली सिर्फ दस ही वीडियोज़ आए हैं, बट दस देखना, दस के दस देखना, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पर। अब मशीन लर्निंग के अंदर जो है ना कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे भी हैं जो कि मशीन लर्निंग स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट्स हैं। तो मशीन लर्निंग स्पेसिफिक जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको मशीन लर्निंग सीखने के बाद ही आएंगे। लेकिन अगर आप लोग सीखना चाहते हो डीप लर्निंग तो टेंसर फ्लो और टेंसर फ्लो हब आप लोग देखना। टेंसर फ्लो तो आप लोगों को सीखना पड़ेगा अगर आप लोग डीप लर्निंग करना चाहते हो, लेकिन अगर टेंसर फ्लो हब पे आप जाओगे ना तो टेंसर फ्लो हब एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है इस चीज़ का कि आप जो है ट्रेंड मॉडल्स ऑलरेडी यूज़ कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो इनके पास बहुत सारे मॉडल्स ऑलरेडी ट्रेंड होते हैं, आपने सिंपली करना क्या है, आप देखो जैसे एम्बेडिंग है, एम्बेडिंग का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो आपको एक टेक्स्ट को वेक्टर में कन्वर्ट करना है और उसके बाद ये देखना है कि वो किससे कितनी सिमिलर है। तो मान लो मैं बर्ड की एम्बेडिंग्स बनाना चाहता हूँ तो मैं ये यूज़ कर सकता हूँ और ये इनके जो प्री ट्रेंड मॉडल्स हैं उनको यूज़ कर सकता हूँ। तो आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ये जीबीज़ में होते हैं मॉडल्स, तो आप जो है इसको एक्सप्लोर करना कैसे ही, मतलब ज़्यादा आपको ना आने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यूनिवर्सल सेंटेंस इनकोडर मैंने यूज़ किया हुआ है काफ़ी, तो इसमें क्या होता है ना कि ये एम्बेडिंग्स आपको दे देता है। मैंने यूज़ किया हुआ है इसको सर्च बनाने के लिए, यानी कि एक सर्च क्वेरी को अगर मुझे ये देखना है कि कौन से टेक्स्ट से वो मैच हो रही है, तो मैं क्या करूँगा, सर्च क्वेरी के एम्बेडिंग्स बना लूँगा, टेक्स्ट के एम्बेडिंग्स बना लूँगा, कोसाइन सिमिलैरिटी लगाकर मैच करके देख लूँगा। अब ये सारे थोड़े से हाई लेवल टॉपिक्स आपको लगेंगे, बट अगेन टेंसरफ्लो हब को ध्यान में रखना और समझना क्या होता है और इसको यूज़ करने की कोशिश करना। इसके बाद एक लाइब्रेरी है पाईटॉर्च। पाईटॉर्च का आप लोग प्रयोग कर सकते हो मशीन लर्निंग करने के लिए। अब आपको यार ये तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं इसमें से स्टार्ट कैसे करूं, तो स्टार्ट आप करो बेसिक से, स्टार्ट करो आप ये वाली बुक से और फॉलो करो इसके कोड स्निपेट्स अगर आपको मशीन लर्निंग सीखनी है तो। लेकिन इससे भी पहले चाहे आप डेटा साइंस आपको सीखनी है नहीं सीखनी है, मैं आपको बता दूं अगर आपको मशीन लर्निंग सीखनी है तो भाई डेटा साइंस सीखनी ही सीखनी है आपको, तो उसके लिए तो आपको ये वाली किताब जो है लेनी ही लेनी है। तो मेरे हिसाब से यार अगर आप लोग ये वाली किताब ले लेते हो, कहीं से भी लाओ, मुझे नहीं पता पीडीएफ क्या जेरोक्स, मुझे नहीं पता आप एक पेज पर जो है दस दस पन्ने प्रिंट करवा के जो है कैसे, मुझे नहीं पता कैसे, ये किताब होनी चाहिए सबके पास। And this is worth, this is worth it, ये काफ़ी वर्थ इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। तो ये दोनों बुक्स अगर लोगे और इसको पढ़ना भी, ये नहीं कि ले के आपने डाल दी, तो ये दोनों बुक्स जो है मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया हैं। फिर इसके बाद और भी Python से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं वो मैं इस चैनल पर डालने वाला हूँ। सबसे पहले आप लोगों को यार मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ जिन लोगों ने 100 डेज़ कंप्लीट किए कोड के, कॉन्ग्रेचुलेशंस यार, और congratulations to me as well यार कि मैंने कंप्लीट कर पाया 100 कॉन्सेक्यूटिव डेज ऑफ कोड। देखो 100 डेज ऑफ कोड तो हो जाता दो साल में भी, लेकिन 100 कॉन्सेक्यूटिव डेज ऑफ कोड, एक दिन भी मिस नहीं किया यार, एक दिन भी मिस नहीं किया, डेली 100 डेज तक कोड किया। मैं कर सकता हूँ इतनी बिजी लाइफ लेके, इतने सारे काम लेके, तो आप भी कर सकते हो कम से कम अपना कैरियर बनाने के लिए तो, ठीक है। तो आप इसको एज अ मोटिवेशन की तरह हमेशा यूज़ करना कि जब ये सीरीज़ डली थी ना तब 100 कॉन्सेक्यूटिव डेज ऑफ कोड किया था मैंने, ठीक है। ये बात मुझे भी याद रहेगी और कहीं ना कहीं आगे जाके भी ये चीज़ मुझे कॉन्फिडेंस देगी कि यार जब मैं वो कर सकता हूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ। जब मैं अपने पास्ट अचीवमेंट्स को उठा के देखता हूँ ना तो मुझे लगता है यार मैंने ये किया था, मैंने आईआईटी क्लियर किया था, मैंने ये किया था, मैंने ऐसे ही कर दिया था, मैंने ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर दी थी, मैं यहाँ पे फर्स्ट आया था इतने सारे लोगों में। कहीं ना कहीं जब मुझे ऐसा लगता है कि मैं ये चीज़ नहीं कर सकता, अपने पास्ट अचीवमेंट्स चाहे वो कितने भी छोटे हों कितने भी बड़े हों, उनको उठा के देख लिया करो और कहा करो कि यार वो भी तो मैं ही था जिसने ये किया था, फिर कुछ भी करा था आपने, ठीक है, वो मैंने किया था, मैं यहाँ तक आया तो मैं ये भी कर सकता हूँ, ऐसे करके, ठीक है। वैसे मैं तो ये मानता हूँ लाइफ में किसी को हराना नहीं है, लाइफ में बस खुद जीतना है आपको और अपने साथ भी लोगों को जिताते हुए लेके चलना है, ये आपकी लाइफ का मोटिव होना चाहिए। बट यार ये सोसाइटी का सच है कि we are under constant competition. अगर तीन जॉब ओपनिंग्स हैं, तीन सौ लोग हैं, तो तीन को ही तो जॉब मिलेगी यार, ठीक है। तो विद that said आप लोगों को एक चीज़ और बताता हूँ, और चैट जीपीटी को ज़रूर देखना यार। Chat GPT, I am not sure जब आप लोग इस वीडियो को देख रहे होगे तब ये फ्री होगा चैट जीपीटी की नहीं होगा, बट मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि मैं इसमें ज़रा लॉगिन कर लेता हूँ और लॉगिन करके आप लोग को दिखाता हूँ। तो चैट जीपीटी ओपन एआई के द्वारा बनाया हुआ एक बॉट है काफ़ी खतरनाक बॉट है। आप चैट जीपीटी को यूज़ करके लर्निंग कर सकते हो अपनी, ठीक है। आप चैट जीपीटी से पूछ सकते हो कि give me a random Python question, कई चीज़ें कर सकते हो, ठीक है, कई चीज़ें यहाँ पर की जा सकती हैं। तो मैं चैट जीपीटी पे यहाँ पर लॉगिन करता हूँ जल्दी से और फिर आप लोग को दिखाता हूँ। इस तरह का इंटरफेस है, मुझे पता है आपको मालूम होगा चैट जीपीटी क्या होता है। अब अगर ये फ्री नहीं भी है ना इन फ्यूचर, अगर आप खरीद सकते हो, अगर आप एक प्रोफेशनल हो और आप खरीद सकते हो, तो मेरे हिसाब से अगर आपको मिल रहा है, अगर आप, अगर आपके बजट में आ रहा है, तो this is going to be a worth thing. आप जैसे मैं यहाँ पर बोलता हूँ give me a random Python M C Q question, ठीक है, मतलब मैं इससे अपनी Python स्किल्स को टेस्ट कर सकता हूँ। तो ये कह रहा है कि भाई here is a random Python M C Q question. ये कह रहा है कि भाई इसका आउटपुट क्या होगा मुझे बताओ। इसने मुझे मल्टीपल, मतलब यार क्या खतरनाक चीज़ है यार, क्या खतरनाक चीज़ है। अब ये कह रहा है कि यार देखो क्या किया हमने, प्रिंट किया, सबसे पहले इन्होंने एक लिस्ट बनाई है, फिर लिस्ट डॉट पॉप किया। तो देखो जब लिस्ट डॉट पॉप होता है वो रिटर्न करता है जो भी चीज़ हमने पॉप करी, तो थ्री यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर थ्री आ जाएगा। और फिर इसके बाद जब हम लिस्ट को प्रिंट करेंगे तो क्योंकि अब लिस्ट चेंज हो चुकी है तो फोर वन फाइव टू आ जाएगा, तो three four one five two आ जाएगा। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ आंसर इज़ ए, तो ये मुझे बता देगा कि हाँ आपका जो जवाब है वो बिल्कुल सही है और आउटपुट इस तरह से होगा कोड का। और मैं इससे फिर ऐसे मतलब इंटरेक्ट करते हुए सीख सकता हूँ। तो इसको एज अ लर्निंग अपॉर्चुनिटी लो, इसको ऐसे सीखो जैसे कि ये एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए। अगर मैं इससे कहूँ कि give me a random question on मान लो नेक्स्ट डॉट जे एस, ठीक है, तो ये मुझे नेक्स्ट डॉट जे एस से रिलेटेड एक रैंडम क्वेश्चन दे देगा। तो यहाँ पर देखो ये पूछ रहा है मुझसे what is the purpose of get static paths method of next J S. तो मुझे पता है कि जो गेट स्टैटिक पाथ्स होता है वो सारे के सारे जो पाथ्स हैं उनको कलेक्ट कर लेता है और कलेक्ट करके आपकी साइट जो है बाद में बहुत तेज़ दिखे। uh, मैं देखता हूँ कौन सा वाला ऑप्शन है। It is use to fetch data at build time and generate, ये यही वाला है फॉर प्री डिफाइंड पाथ्स। तो हाँ यही यही वाला यही वाला सही है, लेकिन मैं और ऑप्शन भी देखता हूँ। It is use to generate dynamic routes based on, हाँ गेट स्टैटिक पाथ जो है डायनामिक रूट्स जनरेट करने के लिए होता है। तो यार यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन है वो गलत है क्योंकि it is use to fetch data at build time and generate static H T M L pages for pre defined paths. नहीं, प्री डिफाइंड पाथ्स ये यहाँ पर जो है डिफाइन करता है, तो ये सी है, सी इज़ करेक्ट. तो मैं यहाँ पर सी इज़ करेक्ट लिखूंगा और ये मेरा सी जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो इस हिसाब से जो है आप लोग चैट जीपीटी का इंटरेक्ट कर सकते हो और इंटरेक्ट करके आप इससे पूछ सकते हो। अब कई बार मैं गलत भी हो सकता हूँ यार, ऐसा थोड़ी कि सारे आंसर्स मैं देना वो सही होंगे। और जैसे कि मैं अभी यहाँ पर मुझे थोड़ा दिमाग लगाना पड़ा और फिर उसके बाद मैंने बताया, सही बता दिया, बट ऐसे आपको पता चलेगा आपके कौन से पार्ट्स वीक हैं। आप फिर उसके बाद चैट जीपीटी से दस सवाल के जवाब लेने के बाद आप चैट जीपीटी से पूछ सकते हो, चैट जीपीटी मुझे बताओ कि मेरा कौन सा पोर्शन वीक है और मुझे क्या प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो यार you can be a better Python developer just by using ChatGPT. Chat GPT को सब लोग नेगेटिव में ले रहे हैं यार, उसकी जो पॉजिटिव चीज़ है उससे सीखो, आगे बढ़ो। I hope कि आप लोग को जो है ये कोर्स जो है पूरा बढ़िया लगा। अब आप लोगों को एक काम करना है मेरे लिए, और ये मैं बहुत दिल से आप लोगों से कह रहा हूँ, और मुझे पता ही आपकी मर्ज़ी है टोटली, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता जिससे कि मैं ये इंश्योर कर सकूँ कि आप ये करो।
तो बस ये यहाँ पर ट्रस्ट मॉडल पे चलेगी बात। आप में से जितने भी लोग अप्रिशिएट करते हैं इस कोर्स को, इस Playlist को, मैं चाहता हूँ कि यार आप लोग पहले वीडियो पे जाकर जो है एक रिव्यू लिख दो यार, आपको कैसा लगा। आपने सौ वीडियोस देखे, आपसे अच्छा कोई इंसान नहीं है इसको रिव्यू करने के लिए। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग यहाँ पर इसको रिव्यू कर दो और बताओ कि ये कोर्स कैसा है उस नए इंसान के लिए जो कि शायद आकर इस कोर्स को यहाँ पर एक्सेस करेगा और अपना पूरा टाइम देगा, अपने सौ दिन देगा। तो किसी के सौ दिन जाने वाले हैं, कोई अपना पूरा टाइम और ट्रस्ट लेकर आ रहा है यहाँ पर, तो मैं चाहता हूँ कि उनको जो है ये पता चले कि कोर्स कैसा है। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइज़। हम लोग आने वाले टाइम में सीखते रहेंगे बहुत सारी चीज़ें और मुझे आशा है कि आप लोगों को जो है ये लर्निंग जर्नी काफ़ी बढ़िया लगी। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video और मिलते हैं यार किसी और कोर्स में। बाय।